हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपी बोर्ड रिजल्ट 2020 के बारे में। जो फैसला आने वाला था 20 अप्रैल को, क्या आपकी कॉपियां जांच होंगी कि नहीं होंगी, आपको मैंने पिछले न्यूज़ में ही बता चुके थे कि 20 अप्रैल तक एक न्यूज़ आपको ज़रूर मिलेगा कि कॉपियाँ आपकी जाँच होगी कि नहीं होगी। लेकिन यूपी बोर्ड ने यहाँ पर फैसला ले चुके ले चुका था कि 25 अप्रैल से से आपकी कापियाँ जांच होंगी, लेकिन 25 अप्रैल से बोर्ड परीक्षा की कापियों के मूल्यांकन का विरोध किया गया है। यहाँ पे यही एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ यहाँ पे निकल कर आई है दोस्तों। 19 अप्रैल को ये न्यूज़ निकल कर आई है। तो 25 अप्रैल से आपकी कापियाँ जाँच होंगी कि नहीं जाँच होंगी, हमको तो लगता है नहीं जाँच होंगी, क्योंकि बहुत से लोगों ने विरोध किया है तो नहीं हो सकता है। और आपका जो भी रिजल्ट आने का समय था जून में, वो अगले महीने मतलब जुलाई में आपका चला गया है। तो आइए बहुत सारी डिटेल में बात करने वाले हैं इस न्यूज़ के बारे में, तो आपको इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे यूपी बोर्ड 2021 की तैयारी अब शुरू होने वाली है, तो आप जल्दी से जल्दी नए बच्चों को यहाँ पे अपने फ्रेंड को जोड़ सकते हैं। तो आइए दोस्तों इसमें बात करते हैं क्या क्या बात है इसमें आपको बताया गया है। यूपी बोर्ड का हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षा की कापियों का मूल्यांकन 25 अप्रैल से शुरू कराने की तैयारी तैयारियों का, का शिक्षक संगठनों के ने विरोध किया है। देखिए दोस्तों यहाँ पे विरोध किया है कौन शिक्षक संगठनों ने विरोध किया है। उत्तर प्रदेश के माध्यमिक शिक्षा संघ ठकुराई गुट ने रविवार को उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा, प्रमुख सचिव माध्यमिक शिक्षा शिक्षा निर्देशक माध्यमिक तथा सचिव यूपी बोर्ड को उनके मेल पत्र प्रेषित कर 25 अप्रैल से बोर्ड परीक्षा की कापियों के मूल्यांकन और सोमवार से यूपी बोर्ड के स्कूलों में ऑनलाइन क्लास संचालन शुरू करने का निर्णय वापस लेने की मांग की है। देखिए दोस्तों दोस्तों आपको सोमवार से मतलब सोमवार से आपको ऑनलाइन क्लासेस चलाने की मांग की गई थी, लेकिन वो भी अब नहीं हो पाएगा। और 25 अप्रैल से जो आपकी कापियाँ जाँच होनी थी वो भी अब नहीं हो पाएगा। इसके लिए विरोध में लोग खड़े हो चुके हैं, तो इसलिए वो नहीं हो सकता है। तो अब देखते हैं 25 अप्रैल को एक और भी न्यूज़ आ सकती है यूपी बोर्ड के तरफ से। तो और भी बातें इसमें बताया गया। संगठन के प्रदेश महामंत्री लालमणि द्विवेदी का कहना है कि बोर्ड परीक्षार्थियों के परिणाम घोषित करने पर पर भी जुलाई से पूर्व अगली कक्षा में प्रवेश पाने का कोई अवसर नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका परिणाम जारी नहीं हो सकता है तो आप अगली कक्षा में नहीं जा सकते हैं। ऐसे में मूल्यांकन एवं परिणाम के लिए 30 जून तक का समय उपलब्ध है। देखिए दोस्तों, कुछ लोगों कह रहे हैं कि 30 जून के अंदर आ सकता है, कुछ लोग कह रहे हैं जुलाई में जा सकता है।
तो हमको तो भी हमको हमारे तरफ से ये रहेगा कि जुलाई में ही आएगा आपका रिजल्ट। अगर लॉकडाउन इसी तरह चलता रहा तो और भी आगे डेट जा सकता है। अभी इस पर कोई भी मैं नहीं बात करना चाहूँगा कि मैं एकदम कंफर्म नहीं है कि जुलाई में आपका रिजल्ट आएगा। और भी बात इसमें बताया गया कि 15 मई से भी मूल्यांकन शुरू होने पर 30 जून के से के पूर्व परिणाम दिया जा सकता है। देखिए दोस्तों, अगर 15 मई से भी मूल्यांकन आपका होता है तो 30 जून से पूर्व परिणाम दिया जा सकता है। इसमें कुछ बातें कही है, लालमणि द्विवेदी ने कहा है। और बातें इसमें और भी बातें इसमें कहा गया है कि इस 25 दिनों में संक्रमण की स्थिति भी और भी और, और स्पष्ट हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर 25 दिन ही के अंदर आपको मालूम चल जाएगा कि लॉकडाउन खुलेगा कि नहीं खुलेगा। अगर इसी तरह मतलब कोविड नाइन्टीन का असर चलता रहा तो आपको लॉकडाउन नहीं खुल सकता है। वहीं बात करें, वहीं राजकीय शिक्षक संघ के मुख्य मुख्यमंत्री को पत्र भेजकर लॉकडाउन की अवधि 3 मई तक मूल्यांकन स्थगित रखने की मांग की है। संगठन में प्रदेश महामंत्री डॉक्टर रवि भूषण का कहना है कि सीबीएसई की परीक्षाएं पूरी नहीं हो पाई है। जी हाँ दोस्तों, सीबीएसई बोर्ड की परीक्षाएं पूरी नहीं हो पाई है और इसमें राजकीय शिक्षक संघ मुख्यमंत्री को पत्र भेजकर यहाँ पे 3 मई तक यहाँ पे मतलब कापियाँ आपकी जांच नहीं होंगी, इसमें यह भी बातें विरोध में कहा गया है। इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग व मेडिकल की परीक्षाएं टाल दी गई हैं। यूपी बोर्ड के मूल्यांकन केंद्रों पर महामारी से निपटने के सा, साधन नहीं है। ठीक ऐसे में शिक्षकों के, के जीवन को खतरे में डालना उचित नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर वो जाते हैं कापियाँ जांच करने, जैसे आपका एक केंद्र बनता है कापियाँ जांच करने के लिए, वहाँ पे शिक्षकों का जाना जरूरी होगा। तो इसलिए मैं ऐसे में जीवन को खतरे में डालना उचित नहीं होगा। इसमें विरोध में ये भी बातें कही गई हैं। तो विरोध में बहुत सारी बातें इसमें बताई गई थी, तो आप लोगों ने आशा करते हैं कि आप लोग जान चुके होंगे। अगर जान चुके होंगे तो इस वीडियो में नीचे जरूर जरूर कमेंट कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आते तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी ही न्यूज़ आपको हमेशा यहाँ पे मिलती रहती है। तो आपको यहाँ पे कंफर्म हो गया कि आपकी कापियाँ 3 मई के इधर नहीं जांच हो सकती, मतलब लॉकडाउन के जिस दिन और भी बढ़ सकता है, लॉकडाउन की नहीं बढ़ सकता। इसमें आगे फैसला 3 मई को होगा और 25 न्यूज़ को 25 अप्रैल को भी एक न्यूज़ आपको आ सकती है। तो फिलहाल इस वीडियो में था बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।